September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT LOVERS 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। गाइस, उनके मन में क्या चल रहा है? जी हाँ, मैं आपके पर्सन के ही बारे में बात कर रही हूँ। चलिए आज की अपडेटेड रीडिंग में हम उनके मन की बातों को देखने की, जानने की, पहचानने की कोशिश करते हैं और साथ ही साथ दूसरे टॉपिक को भी मैं कवर कर रही हूँ, जो है कि अब वो आगे इस CONNECTION के लिए क्या करना चाहते हैं। समझ गए ना कि जो रिलेशनशिप आप दोनों का है, जिस CONNECTION, उम, पे आपकी जो है निगाहें टिकी हुई है, आप उम्मीद से, अ, इंतज़ार कर रहे हो, तो इस CONNECTION को लेकर या इस रिश्ते को लेकर आपके पर्सन आगे क्या एक्शन लेंगे या कौन सा कदम उठाने वाले हैं या फिर क्या करने के बारे में सोच रहे हैं, दोनों ही टॉपिक को मैं आज, अ, आपके सामने लेकर आई हूँ गाइस। तो चलिए अब पाइल सिलेक्शन की तरफ बढ़ते हैं और पाइल सिलेक्शन में है अल्फ़ाबेट्स एज यूजुअल, और अल्फ़ाबेट्स है आपके उसी पर्सन का जिसके मन की बातें आप जानना चाहते हो इस रीडिंग के ज़रिए। समझ गए ना? तो उनके नाम का पहला अक्षर आपको सेलेक्ट करना है। पाइल नंबर वन में है A B D K F H M P O S V X और Y. A B D K F H M A B D K F H M P O S V X और वाई, ये है हमारा pile number one. Pile number two में है C E G I L J Q N R U T W और Z. C E G I L J Q N R U T W और जेड, ये है हमारा पाइल नंबर टू। ठीक है, तो गाइज फटाफट से मेडिटेशन कीजिए और अपने पाइल को सेलेक्ट कर लीजिए और मैं आपको बताती हूँ कि आपके पर्सन के मन में क्या चल रहा है और अब इस CONNECTION के लिए वो आगे क्या करने के बारे में सोच रहे हैं या क्या करना चाहते हैं। ठीक है, उनका नेक्स्ट एक्शन या nextmove, थिंकिंग थॉट्स क्या होने वाली है, ठीक है, ये भी हम देखेंगे। तो गाइज I hope आपने अपना पाइल सेलेक्ट कर लिया है। Let's start your reading with pile number one. ये है हमारा पाइल नंबर वन, जिन्होंने भी सेलेक्ट किया A B D K F H M P O S V X और वाई। चले गए, सबसे पहले तो हम यहाँ से ही मैसेज निकालेंगे, यूनिवर्स की तरफ से देखते हैं गाइडेंस। ठीक है, उनकी अवस्था पता चलेगी ना गाइस, यूनिवर्स की तरफ से सच्चाई पता चलेगी, क्योंकि हम इंसानों के देखने का, समझने का जो नज़रिया होता है वो डिफरेंट होता है और यूनिवर्स, गॉड, ईश्वर कुछ अलग ही तरीके से जो है चीज़ों को देख रही होती है, उन्हें सब मालूम होता है, है ना। इसी वजह से हम स्टार्ट करते हैं यूनिवर्स के मैसेज की तरफ से, उसके बाद टैरोट से रीडिंग करेंगे। ठीक है, ज़्यादा नहीं, सिर्फ दो एनर्जीज निकालूंगी मैं यहाँ से। आपके पर्सन के मन में क्या चल रहा है, कैसी भावनाएं हैं, या फिर आप दोनों के रिलेशनशिप या CONNECTION को लेकर कुछ पता चल जाए यहाँ से, है ना। <clears throat> Consciousness, wow, spiritual journey के लिए निकल कर आया है ये। <clears throat> करेज, वाव। तो नंबर सेवन, सॉरी नंबर एट आज इम्पॉर्टेंट हो सकता है आपके लिए गाइस। कॉन्शियसनेस और करेज की एनर्जी निकल कर आई है यहाँ पर। देखिए, इनके बारे में मैं आपसे बाद में आपको डिटेल में बताऊंगी कि इस, इस कार्ड का कनेक्शन आपके पर्सन के साथ किस तरीके से है, है ना। तो चलिए देखते हैं अब टैरोट से क्या है। गाइज, इस डेक से ना मैं आपके पर्सन के मन की बातें निकालूंगी, ठीक है, जानने की कोशिश करूंगी। और दूसरे डेक से मैं ये देखूंगी कि आपके पर्सन इस कनेक्शन के लिए आगे क्या करने वाले हैं। कनेक्शन का मतलब आप दोनों का रिश्ता, इसके लिए वो आगे क्या करेंगे, ठीक है। तो पहले इस डेक की रीडिंग करेंगे, दूसरे डेक से दूसरे क्वेश्चन की रीडिंग करेंगे। Ten of Cups, wow, cups की energy. Three of Pentacles, cool. Ace of Wands, Seven of Pentacles, Nine of Cups, wow. Star, Death. क्या बात है गाइस, मेजर अरकाना डबल, दो एनर्जीज मेजर अरकाना से निकल कर आई है। नाइन ऑफ वैंड्स और बॉटम में हमें मिला है फोर ऑफ वैंड्स की एनर्जी गाइस, ठीक है। तो चलिए फटाफट से आपको साइन और एलिमेंट बताते हैं। तो जैसा कि एक्वेरियस और स्कॉर्पियो आज मेजर अरकाना से निकल कर आया है, आपकी एनर्जी आपके पर्सन की एनर्जी हो सकती है ये। इसके अलावा वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। वाटर, वाटर साइन बता चुकी हूँ। अर्थ साइन है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि। फायर साइन है लियो, सेजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु और मेष राशि। यही आए हैं निकल कर ज्यादा गाइस, ठीक है। पर आपको जो है अपनी रीडिंग पर कॉन्सेंट्रेट, फोकस करना है और पॉजिटिव होकर देखना है। अगर आपका एयर साइन यहाँ पर नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है गाइस, ठीक है, क्योंकि रीडिंग आपके साथ रेजोनेट होनी इंपॉर्टेंट होती है। साइन और एलिमेंट तो बदलते ही रहते हैं हर रीडिंग में, है ना। तो इस इंसान के मन के अंदर क्या चल रहा है, ये है हमारा पहला सवाल। तो सबसे पहले ईश्वर के जो संदेश निकल कर आए हैं उसके बारे में बात करते हैं। ईश्वर ने हमें कौन सी बातें बताई है आपके पर्सन के मन की बातें, है ना। तो वो है कॉन्शियसनेस और करेज। मैं देख रही हूँ कि आपके इस पोर्शन में ना गाइस कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ गया है, ठीक है, क्योंकि करेज का कार्ड ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं ये इंसान कुछ ऐसा करने के बारे में सोच रहे हैं, you know, कि जहां पर कभी हो सकता है कि आपके पर्सन ने आपके लिए कोई एक्शन नहीं लिया। जब आपके साथ रिलेशनशिप में थी तो आपकी कुछ डिमांड्स थी, आपका कोई कमिटमेंट हो सकता है जो इन्होंने पूरा नहीं किया। इस इंसान ने, अ, you know हमेशा जो है एक, you know निडरता जिसे हम कहते हैं ना कि डर की भावनाओं को साइड में लगाकर आपके लिए कोई स्टेप लेना, आपके लिए कोई कदम उठाना, आपके भविष्य के लिए कुछ करना, आपके और उनके रिलेशनशिप को बचाने के लिए कुछ करना, तो ये सारी चीज़ें आपके पर्सन ने की नहीं है गाइज, ठीक है। इसका पास्ट का, पास्ट में इस, अ, कार्ड का मतलब यही होता है कि पहले जब इनको ये सारी चीज़ें करनी थी आपके लिए, उस टाइम ये इंसान, अ, घबराया हुआ है या डरा हुआ है या बैकआउट किया है, ये इंसान पीछे हटा है और आपके रिलेशनशिप को बचाने के लिए, इस कनेक्शन को प्रिजर्व करने के लिए, प्रोटेक्ट करने के लिए आपके पर्सन ने कुछ भी नहीं किया है। पर अब मैं देख रही हूँ यूनिवर्स हमें ये बता रही कि इस इंसान में थोड़ा कॉन्फिडेंस आया है, करेज यानी कि कुछ चीज़ों को लेकर हिम्मत इनकी बढ़ी है, कुछ चीज़ें हैं जो ये इंसान भविष्य में डेफिनेटली करने वाला है, ठीक है। तो करेज से इतना हमें पता चलता है, है ना, कि पिछली, पिछली अगर रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम इनका डर था या कमिटमेंट को लेकर इश्यूज था, तो अब आपको ध्यान देना है कि यूनिवर्स हमें बता रही है कि अब इस इंसान में उस चीज़ की कमी नहीं है। ये इंसान साहस बटोर रहा है, हिम्मत कर रहा है और किस चीज़ को लेकर हिम्मत कर रहा है ये मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगी, ठीक है। तो करेज यहाँ पर इस इंसान में नजर आया है और इस रिलेशनशिप का फ्यूचर भी मुझे बहुत ब्यूटीफुल नजर आ रहा है, क्योंकि एक बंजर भूमि में, है ना, एक रेगिस्तान में अगर फूल खिला है तो साफ-साफ पता चलता है कि आपके रिलेशनशिप की भी एंडिंग नहीं हुई है। आपके रिलेशनशिप को बचाने के लिए भी ये इंसान कुछ ना कुछ बिल्कुल हिम्मत वाला काम करने वाला है या करने वाली है, ठीक है। तो यूनिवर्स ने हमें ये बताया है, कॉन्शियसनेस हमें बताता है कि इस इंसान, अ, के एनर्जीज ने बिल्कुल बदलाव हुआ है, ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है। अगर ये इंसान बुरी संगत में था, अगर ये इंसान बुरे नेचर का था, बुरे कैरेक्टर का था, या इस इंसान में किसी भी तरीके की अगर कोई डेविलिश काम ये इंसान करता आया है, बुरा कोई काम करता आया है, ये अगर आप दोनों के रिश्ते को समझ नहीं पाया है, ये हमेशा आपके रिलेशनशिप को इग्नोर करते आया है, तो आपको ध्यान देना है कि अब इस इंसान में वो, अ, जागरूकता आ गई है, अवेकनिंग आ गई है। इस ये जो तीसरा नेत्र खुलने का जो एनर्जी होता है ना, कि ये इंसान अब जागरूक हो गया है, होश में आ गया है, है ना। तो इनको, इनको बहुत सारी चीज़ों का अब एहसास हुआ है, है ना। किस चीज़ का एहसास हुआ है, किस चीज़ को लेकर इनकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग हुई है, चलिए इसके बारे में भी अब आपको देखकर बताते हैं। तो चलिए अब यहाँ पर जो मेन एनर्जीज है जो टैरोट से निकल कर आई है, उसमें एक संभावना बहुत प्रबल है गाइस, पाइल नंबर वन, जिसके बारे में मैं आपको बता दूं, जो ना ही आपके पर्सन की एनर्जी है, जो ना ही आपकी भावनाओं को लेकर है, ये बस ऊपर वाले का एक बहुत स्ट्रिक्ट जो है एक कंफर्मेशन जिसे हम कहते हैं ना कि आपको जो है यहाँ पर स्टैंप लगा दिया है है ना, कि ये चीज़ होकर ही रहेगी आप और इनके रिलेशनशिप में, वो है हमारा डेथ का कार्ड। और डेथ का कार्ड बताता है कि जिस चीज़ को आपने खोया है या आपके पर्सन ने खोया है, जिस चीज़ को लेकर अब वो होप नहीं है, जिस जिस चीज़ का या जिस रिश्ते का एंडिंग हो चुका है, आपको लगता है, आपके पर्सन को लगता है, तो वहीं पर जो है यूनिवर्स हमें एक होप दे रही है, एक उम्मीद दे रही है कि संभावनाएं यहाँ पर इस रिलेशनशिप के वापस जुड़ने की फिर से बन चुकी है। क्योंकि डेथ हमेशा जहाँ एंडिंग को दिखा रहा है, वहीं पर फिर से कनेक्शन के बनने को दिखा रहा है, रिबर्थ को दिखा रहा है। तो ये एक मैसेज यूनिवर्स की तरफ से फिर से निकल कर आया है मेजर अरकाना का, दैट नथिंग इज एंडेड, कुछ भी खत्म नहीं हुआ है। ये तो जो है बिगनिंग की एक जो है बिगनिंग का प्रोसेस यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है। आप दोनों की रिलेशनशिप का फिर से जो है नए ढंग से शुरुआत होने का एक जो है फिर से ऑफर आप दोनों को दिया जाएगा, ठीक है। तो ये, ये कार्ड ये बता रहा है कि आप दोनों के बीच में कुछ ना कुछ कनेक्शन है जो पास्ट लाइफ से जुड़ा हुआ है, पिछले जन्मों से जुड़ा हुआ है, जिसका अभी तक एंडिंग नहीं हुआ है। एक नया साइकिल जो है आप दोनों के बीच में फिर से स्टार्ट होने को है, एक नया रिलेशनशिप फिर से बनने को है। तो, तो ये एनर्जी भी आपके पर्सन की बिल्कुल नहीं है, ये आपके लिए शायद ईश्वर ने भेजा है कि आपको पता चल जाए, है ना, कि आप में से कई लोग कंफ्यूज हो जाते हो कि पता नहीं इस रिश्ते का अंजाम तो इतना बुरा हो चुका है, रिश्ता एंड हो चुका है, दी एंड में पहुंच चुका है, इस रिश्ते में अब उम्मीद नहीं है, इस कनेक्शन में अब सांसें नहीं है, है ना, बस एक, बस एक भरोसा है, एक उम्मीद है, एक सपना है कि ये रिश्ता जुड़ेगा, पर मुझे नहीं नजर आता कि ये रिश्ता जुड़ेगा। पर वहीं पर ईश्वर आपसे कह रहा है कि ये रिश्ता खत्म नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये आपके लिए एक, एक बहुत अच्छा संकेत है, शुभ संकेत है ईश्वर की तरफ से। अब आते हैं मेन एनर्जीज पर, जो आपके पर्सन की भावनाएं हैं, उनके मन में क्या चल रहा है ये आपको जानना है। तो मैं देख रही हूँ कि आपके पर्सन भी जिस तरीके से यूनिवर्स को लग रहा है कि आप दोनों के रिलेशनशिप में अभी एंडिंग नहीं हुई है, इसे तो फिर से शुरू हम करेंगे, है ना। यूनिवर्स आपको यही चैलेंज कर रही है, यूनिवर्स आपसे यही कर रही है कि इस रिश्ते को हम फिर से जिंदा करेंगे, जहाँ पर सांसें दम तोड़ चुकी हैं वहीं पर हम फिर सांसें देंगे, है ना। तो वही सेम चीजें मुझे आपके पर्सन के मन में भी नजर आ रही है। सबसे पहले एनर्जी ही देखिए यहाँ पर सेवन ऑफ पेंटिकल्स की निकल कर आई है। अब ये सेवन ऑफ पेंटिकल्स भी एक उम्मीद का, उम्मीद और इंतजार का कार्ड होता है। आपके पर्सन भी देखिए जहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया था, क्योंकि जब भी हम रिलेशनशिप में होते हैं ना गाइस, तो ऐसा नहीं होता कि सिर्फ एक इंसान एफर्ट लगा रहा है, कुछ एफर्ट तो आपके पर्सन ने भी लगाया होगा, कुछ तो आपको भी उम्मीदें दी होगी, है ना। आपके पर्सन ने आपके साथ रिलेशनशिप में आकर आपको भी कोई भरोसा दिया होगा, समय दिया होगा, आपको थोड़ा बहुत केयर किया होगा, कुछ ना कुछ तो एफर्ट, मतलब कुछ ना कुछ साझेदारी तो आपके पार्टनर की भी रही है, तभी जाकर ये रिलेशनशिप बना है। और ये रिलेशनशिप अभी यहाँ पर देखिए रुका हुआ नजर आता है सेवन ऑफ पेंटिकल से, ग्रोथ नहीं है, प्रोग्रेस नहीं है, एक्शन नहीं है, कंफर्मेशन नहीं है, कमिटमेंट नहीं है, जिसकी वजह से रिलेशनशिप रुका हुआ है। पर आपके पर्सन भी जो है इस कॉन्शियसनेस के बाद, you know, जो इनमें एक, इनके अंदर जो एक अवेकनिंग हुई है, है ना, इसके बाद जो है इस इंसान को भी इस रिलेशनशिप में देखिए ये इंटरेस्ट ले रहा है। ये इंसान जो है पेशेंस तो रख रहा है, होप भी रख रहा है, इंतज़ार भी कर रहा है, पर इस रिलेशनशिप को इन्होंने अभी भी गिव अप नहीं किया है। तो अगर कोई इंसान इस तरीके से खड़े होकर अपने रिलेशनशिप को देख रहा है, रिलेशनशिप को संभालने की कोशिश कर रहा है, रिलेशनशिप में वापस आने की उम्मीदें रख रहा है, तो आपको समझना है कि इस इंसान ने इस कनेक्शन को गिव अप नहीं किया है, ये अभी भी भरोसेमंद है, ये अभी भी भरोसा रखा रख रखा है इस इंसान ने, you know कि इस रिलेशनशिप को आगे लेकर जाना है, इस रिलेशनशिप में कुछ करना है। तो वो सोच मुझे यहाँ पर नजर आ रही है आपके पर्सन की, समझ रहे हो। तो उम्मीद अभी भी ये इंसान कर रहा है कि रिलेशनशिप में कुछ प्रोग्रेस किया जाए या कुछ एक्शन लिया जाए, कैसे भी करके इस रिश्ते को जो है हमें वापस जो है बढ़ाना है। इसे इस तरीके से जो सेम यहाँ पर वही एनर्जी है, देखिए एक रेगिस्तान में फूल अगर खिल रहा है तो वही सेम सोच, उम्मीद, होप आपके पर्सन की यहाँ पर भी नजर आई है कि ये इसे मुरझाने नहीं देना चाहते, ये इसे खोता हुआ नहीं देखना चाहते, ये इसे गुमाना नहीं चाहते, ये किसी भी तरीके से जो है इस रिलेशनशिप को इस रेगिस्तान में भी जो है आगे बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं, फलता हुआ देखना चाहते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर आपके पर्सन की सेम टू सेम निकल कर आई है। अब बात करते हैं रिलेशनशिप के स्टेटस को लेकर वो कैसा महसूस करते हैं, जो आप दोनों का कनेक्शन है उसे लेकर उनके मन में कैसी भावनाएं हैं। तो नाइन ऑफ वैंड्स आया है और नाइन ऑफ वैंड्स कैसा कैसी सोच होती है आप जानते ही हो। एक ऐसा इंसान जो you know रिश्ते का जंग हार गया, जो भरोसे का जंग हार गया, जो प्यार का जंग हार गया, जो रिश्ते को फुलफिल नहीं कर पाया, जो रिश्ते में कमिटेड नहीं हो पाया है ना। तो फेलियर इंसान हो जाता है जब रिश्ते को उस मंजिल तक नहीं पहुंचा पाता जिस मंजिल का कमिटमेंट इन्होंने आपको दिया था। यानी कि आपके रिलेशनशिप में जब ये आया था तो किसी भरोसे के साथ आया था, कुछ आपको उम्मीद देने के लिए आया था, कुछ आपके साथ you know long term लंबे समय तक आपका साथ देंगे, रिलेशनशिप को ऐसे बीच में नहीं छोड़ेंगे, आपको कभी धोखा नहीं देंगे। तो ये सारा जो है रिलेशनशिप का कमिटमेंट होता है जो ये इंसान पूरा नहीं कर पाया है ना। पूरा होने से पहले ही क्या हो गया, ये रिश्ता टूट गया या फिर रिश्ता अभी जो है बिल्कुल मझधार पर है जिसको कोई किनारा नहीं मिल पा रहा है। तो ऐसे कंडीशन में इंसान क्या महसूस करता है कि हाँ, मैंने जो है इस रिश्ते में जो मेरा एक कमिटमेंट था वो कमिटमेंट जब मैं पूरा नहीं कर पाया तो मैं मैंने खुद ही जो है इस रिश्ते को खोया है या मैंने खुद इस, इस रिश्ते को हार दिया है, इस कनेक्शन से मैं दूर हो गया हूँ। तो इसके पीछे जो है अपने आप को ही कारण ये इंसान महसूस कर रहे हैं। मैं देख रही हूँ कि बहुत ज़्यादा बाउंड्रीज है आप दोनों के रिलेशनशिप में, बहुत ज़्यादा जो है you know खुलकर कुछ चीज़ें सामने नहीं आ पा रही, आपके पर्सन खुलकर जो है आपको बहुत सारी चीज़ें बता नहीं पा रहे या खुलकर इस रिलेशनशिप को रिलेशनशिप के लिए कुछ कर नहीं पा रहे हैं ना, ऐसा नज़र आ रहा है। तो बहुत ज़्यादा लूज़र वाली एनर्जी यहाँ पर हार खाकर, you know एक इंसान जब हार खाकर थक हार कर है ना अपनी ही ज़िंदगी में बस अकेला रह जाता है, तो वैसे ही ये इंसान भी महसूस कर रहा है कि I am a loser, I am a failure, मैंने अचीव नहीं किया, मैंने जो जो सोच कर, जो सपना देखकर मैंने इस मैं इस रिश्ते में आया था या आई थी है ना, वो वो चीज़ जो है अधूरी रह गई और इसकी वजह से मैंने सब कुछ खो दिया है, सब कुछ मैं गुमा चुका हूँ या गुमा चुकी हूँ। तो ऐसे फेलियर के एनर्जीज में आपके पर्सन नज़र आते हैं। तो ये रीडिंग जो है आज थर्ड पार्टी के लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकती है, जिनका रिश्ता अगर आज फेल हुआ है तो वो किसी थर्ड पार्टी की वजह से ही हुआ है। और थर्ड पार्टी में मुझे नज़र आ रहा है एक बहुत स्ट्रॉन्ग फैमिली, फैमिली बैकग्राउंड इनका ऐसा है जहाँ पर बिल्कुल you know marriage को लेकर प्रॉब्लम्स हुई है आप दोनों के बीच में, कमिटमेंट को लेकर इश्यूज हुए हैं, जातिवाद को लेकर इश्यूज हुए हैं, धर्म को लेकर इश्यूज हुए हैं, है ना, पैसे रुपए को लेकर इश्यूज हुए हैं। तो फैमिली बहुत स्ट्रिक्ट यहाँ पर नज़र आती है, जिसके और थर्ड पार्टी में कुछ और भी चीज़ें हो सकती है, जैसे कि इनका कैरियर आगे आ गया, कैरियर पर ये ज़्यादा फोकस्ड हो गए, पैसे रुपए पर ज़्यादा ध्यान देने लग गए, है ना, आपको समय नहीं दिया, आ, किसी और के साथ पार्टनरशिप करना, किसी और के साथ दोस्ती करना, या कैरियर के लिए जो है शिफ्ट हो गए, है ना। इन्होंने ये हो, ये सो, ये आपसे कहा होगा कि मैरिज बाद में आता है, मैरिज की प्रायोरिटी अभी नहीं है, पहले मुझे अपने आप में सक्षम होना है, पहले परिवार का दायित्व तो पूरा करना है, अपने आप को स्टेबल करना है। तो ये सारी चीज़ें भी थर्ड पार्टी का जो है एक ज़रिया होता है। तो कहीं ना कहीं मुझे फैमिली और कुछ जो है पैसे रुपए की वजह से ही आप दोनों के बीच में, लेन देन की वजह से ही आप दोनों के बीच में ये पार्टनरशिप टूटी हुई नजर आती है। तो थर्ड पार्टी तो डेफिनेटली आप दोनों के कनेक्शन में है। कुछ केसेस में ये भी नज़र आ रहा है कि मैरिज कहीं और फोर्सफुली, जी हाँ, जब भी ऐसे कार्ड्स आते हैं तो फोर्सफुल मैरिज को ही दिखाता है, you know कि किसी के इच्छा के विरुद्ध आप किसी की ज़बरदस्ती मैरिज कहीं पर करवा देते हो, तो वही कंडीशन यहाँ पर नज़र आता है कि इच्छा के विरुद्ध भी हो सकता है कि इन्होंने कहीं और कमिटमेंट दे दी, कहीं और जो है मैरिज कर ली, या कहीं और जो है मैरिज का जो है प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया, या फिर आपको इस वजह से जो है इन्होंने छोड़ा कि ये जो है फैमिली के खिलाफ नहीं जा सकते। तो ये सारी चीज़ें भी वजह बनी है। पर अब मैं देख रही हूँ कि वजह जो भी हो, है ना, यूनिवर्स ने ही डिसाइड कर, कर लिया है, यूनिवर्स ने ही फैसला कर लिया है कि इस रिलेशनशिप का अंजाम जो है ऐसे नहीं होगा, आप दोनों को जो है फिर से इस रिलेशनशिप में एक होना है, है ना। ये मेरा फैसला नहीं है गाइज, ये आपके पर्सन का भी फैसला नहीं है। तो कहीं ना कहीं आपके पर्सन के मन में मैं अभी देख रही हूँ कि जहाँ इस रिश्ते को आगे बढ़ाने की उम्मीद ये रख रहे रख रहे हैं, वैसे ही जो है यहाँ पर थर्ड पार्टी या फिर जो जो तीसरा पक्ष था जहाँ पर जाकर इन्होंने साझेदारी की है या जहाँ पर जाकर इन्होंने अपना इंटरेस्ट दिखाया है आपको छोड़कर, वहाँ से भी ये निकलने की जो है कोशिशें करते हुए मुझे नजर आए हैं। ये बिल्कुल भी जो है you know आपके कनेक्शन से दूर होकर ये इंसान वहाँ पर सेटल्ड महसूस नहीं कर पा रहा। You know इनको शायद पहले लगा होगा कि आपके साथ अगर रिश्ता चला भी जाए तो कोई बात नहीं, हम हम कहीं और अपने आप को सेटल कर लेंगे, हम कहीं और खुश होने की कोशिश कर लेंगे, हम अपनी नई ज़िंदगी शुरू कर लेंगे। जो इनका जो पहले ऐसा सोच था ना, वो कहीं ना कहीं फेल होता हुआ मुझे नज़र आया है। इनको लग रहा है कि किसी और के साथ पार्टनरशिप कर ली, फिर भी यहाँ पर एक अधूरापन है, फिर भी एक खालीपन है, फिर भी मैंने, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं सब कुछ हार गए, हार कर बैठा हूँ, मुझे ऐसा सक्सेस, मतलब सक्सेस में जो एक इंजॉय होती है, जो खुशी होती है ना, वो खुशी ये इंसान महसूस नहीं कर रहा जहाँ पर भी इनकी पार्टनरशिप हुई है, है ना। तो वो वहाँ से निकलने के बारे में भी सोच रहे हैं। You know three of pentacles हमेशा जहाँ पर वो जो इंसान अभी है प्रेजेंट सिचुएशन में जिसके साथ है, जिसके साथ ये इंसान मिलकर काम कर रहा है या मिलकर परिवार बना रहा है या मिलकर जो है कुछ करने, आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, वहाँ पर जो है जब इंसान को सेटिस्फैक्शन नहीं होती, जहाँ पर फुलफिलमेंट नहीं होती है, है ना, अधूरापन महसूस होता है, तो वो इंसान उस जगह को छोड़ देता है। तो वही चीज़ आपके पर्सन के मन में भी नजर आ रही है कि वो उस जगह को, उस प्लेस को छोड़ना चाहते हैं, उन लोगों को भी छोड़ना चाहते हैं, क्योंकि वो लोग या वो परिस्थिति उनको जो है वो सेटिस्फेक्शन नहीं दे पा रही है, वो खुशी नहीं दे पा रही है, जो कहीं ना कहीं इस रुके हुए रिश्ते में इनको नजर आता है कि जो भी मिल रहा था यहाँ से मिल रहा था, यहाँ पर आने के बाद मुझे कुछ भी हासिल नहीं हो रहा, मैं अभी भी जो है अपने आप को एक लूज़र ही महसूस कर रहा हूँ जिसके पास आज कुछ भी नहीं है, मैं खाली हो गया हूँ। तो ये खालीपन का एहसास आपके पर्सन के एनर्जीज में डेफिनेटली नजर आई है गाइज। अब देखिए इस रिलेशनशिप को लेकर इसके मन में क्या चल रहा है, वो आगे क्या करेंगे इस कनेक्शन को लेकर, वो मैं दूसरे डेक से निकालने वाली हूँ। अभी फिलहाल के लिए मैं उनकी मन की भावनाओं को आपके सामने रख रही हूँ। तो उनके मन में अभी भी मैं देख रही हूँ कि अभी भी ये इस कनेक्शन में जो है, अ, you know, इस कनेक्शन में वापस आने के विशेष मांग रहे हैं। वो मैंने ऐसा इसलिए कहा है गाइस क्योंकि यहाँ पर स्टार का कार्ड आ गया जो विशेष मांगने को दिखाता है और विशेष पूरी होने को दिखाता है, और साथ में यहाँ पर नाइन ऑफ कप्स का भी कार्ड आ गया है, साथ में टेन ऑफ कप्स के साथ। ये तीनों ही एनर्जी बताती है कि इस इंसान की जो ख्वाहिश है, जो इच्छा है, वो उस इच्छा के विपरीत ही इंसान गया है। इनकी ख्वाहिश है या फिर कमिटमेंट जो आपको इन्होंने दिया था वो यही दिया था कि आप इनकी ज़िंदगी का सब कुछ हो, you know, आपके अलावा इनको कुछ दिखता नहीं है, आपके अला-, अलावा ये किसी और के लिए प्यार महसूस नहीं करते। आपके साथ रिलेशनशिप में आने के बाद इनको ऐसा लगा कि इनकी सभी इच्छाएं पूरी हो गई, अब इनको भटकने की ज़रूरत नहीं है, अब किसी और से प्यार पाने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी चीज़ें इनकी विश थी जब ये आपके साथ आए थे, पर ये सारी चीज़ें अधूरी रह गई और वही सपना अभी भी मैं जो है इनके मन में देख रही हूँ। ये अभी भी जो है इस कनेक्शन को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, समझ गए। टेन ऑफ कप्स आप दोनों के रिलेशनशिप का एक सपना था जो अधूरा रहा है और अभी भी ये इस रिलेशनशिप के, अ, जो है वापस सक्सेसफुल होने का ही विश मांग रहे हैं। मैनिफेस्ट ये इंसान करता है डेफिनेटली, प्रेयर ये इंसान कर रहा है डेफिनेटली, दुआएं ये इंसान कर रहा है डेफिनेटली। और इंसान, मैंने कई बार आपसे कहा है कि इंसान विश तब मांगता है जब उनकी कुछ इच्छाएं पूरी नहीं हो रही होती है, है ना। हम भी मैनिफेस्ट तब करते हैं जब हमारे हाथ में वो चीज़ें नहीं होती, जब हमें वो चीज़ें मिल नहीं पा रही होती। तो वही सेम सिचुएशन आपके पर्सन की भी नज़र आ रही है। वो अभी आप ईश्वर से यही मांग रहे, यही दुआएं कर रहे हैं कि मेरा जिस प्यार को मैंने छोड़ा है, किसी और के लिए छोड़ा, किसी और ऑप्शन के लिए छोड़ा, या फिर मैं मजबूर होकर मैंने छोड़ा है, मुझे उस कनेक्शन की वापस ज़रूरत है और मैं उन, उनके साथ जो है एक फैमिली बसाना चाहता हूँ, मैरिज करना चाहता हूँ, एक जो है मुस्कुराता हुआ, हंसता खेलता हुआ परिवार उस इंसान को देना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने अपने वादे को अधूरा छोड़ा है। देखिए आपके पर्सन जानते हैं अच्छी तरीके से इनको you know जो यहाँ पर अवेकनिंग हुई है। इस अवेकनिंग ने इनको ये समझा दिया है कि जो जो मेरा, मैंने जो जिस चीज़ का मैंने कमिटमेंट किया था वो मैं पूरा नहीं कर पाया, मैं वहाँ पर मैं हारा हूँ, तो मैं उसे फिर से जो है पूरा करना चाहता हूँ और इस सिचुएशन से, इन प्रॉब्लम से मैं निकलना चाहता हूँ, है ना, और वापस जो है इस रिलेशनशिप को एक एक मंजिल तक पहुँचाना चाहता हूँ। So they want to return back in your life. ये आपके पास वापस आना चाहते हैं और आपके इस लव स्टोरी को, आप दोनों के रिलेशनशिप को सक्सेसफुल भी बनाना चाहते हैं, पर कहीं ना कहीं इनको ऐसा लग रहा है कि ये कर नहीं पा रहे हैं। इसी वजह से तो यहाँ पर मजबूर हो रहे हैं प्रेयर करने को, दुआएं करने को, ऊपर वाले से मांगने को मजबूर हो रहे हैं। इनको यहाँ पर ये लग रहा है कि इनके लिए सबसे बेस्ट आपका रिश्ता है। देखिए नाइन ऑफ कप्स आया है विद टेन ऑफ कप्स। इनको पता है कि you know आपके पास जब तक ये नहीं आएंगे या आपके साथ रिलेशनशिप वापस इनको जब तक नहीं मिलेगी, इनका हर सपना you know अधूरा रहेगा। कहीं पर भी ये इंसान ना सक्सेसफुल हो पाएंगे, ना इनको राहत मिलेगी, ना इनको खुशियाँ मिलेगी। तो कहीं ना कहीं जरिया, जिसे हम कहते हैं ना कि खुशियों का जरिया, वो जरिया जो है आप हो गाइस। देखिए, और आपको ही आपके साथ जो है रिलेशनशिप पाने की बेकरारी मुझे आपके पर्सन के मन में यहाँ पर नजर आ रही है। बेकरारी भी है, तभी जाकर इंसान मांगता है, है ना, किसी चीज़ को पाने की प्रबल इच्छा होती है। जो सपना हमारा पूरा नहीं हो पा रहा होता, जिस सपने को हम you know अपनी कमज़ोरी की वजह से, अपनी नाकामयाबी की वजह से खो देते हैं, है ना, तब इंसान जाकर जो है ईश्वर के सामने झुकता है गाइस। वही झुकाव मुझे आपके पर्सन के एनर्जीज में नजर आई है। दिल से चाहता है, मन से चाहता है कि इनको इनका टेन ऑफ कप्स आपके साथ मिले, इनको इनकी खुशियाँ आपके साथ मिले। ये इंसान अभी जो है बहुत ज़्यादा मुझे ऐसी एनर्जीज में नज़र आ रहा है ना कि आपको पाने की बहुत इच्छाएं हैं, ख्वाहिशें इस इंसान के मन में है, पर कहीं ना कहीं ये इंसान जो है अपने आप को हारा हुआ महसूस कर रहा है, फेलियर महसूस कर रहा है। कहीं ना कहीं ये इंसान जो है समय का भी इंतजार करता हुआ नजर आया है। तो क्या इनकी ये इच्छाएं पूरी होंगी जो इनके मन में चल रही है? डेफिनेटली हमें डेथ मिला है और स्टार का कार्ड मेजर अरकाना का मिला है, जो ये बता रहा है कि इस इंसान ने इस रिलेशनशिप को लेकर जो भी मांगा है या जो भी इनकी विश रही है वो डेफिनेटली पूरी होगी, क्योंकि यहाँ पर आप दोनों का रिलेशनशिप टोटली खत्म नहीं हुआ है। उम्मीद यहाँ पर कर रहा है और इस उम्मीद को ईश्वर जो है पूरी कर भी रहा है, रीबर्थ इस रिश्ते का करके, समझ गए। और मैनिफेस्टेशन विशेष डेफिनेटली इस टूटे हुए तारे को भी पूरा करना है, समझ गए गाइज। तो ये तो रही वो उनकी मन की भावनाएं जो मुझे नजर आई है गाइस। चलिए अब देखते हैं कि इस रिलेशनशिप को या इस कनेक्शन के लिए आपके पर्सन आगे क्या करेंगे, है ना। इच्छाएं तो, मन की भावनाएं तो हमें समझ में आ गई है, है ना। अब देखना बाकी है कि इन्हें इन्हें इस सपने को साकार करने के लिए इंसान आगे क्या करेगा। इसके लिए मैं दूसरे डेक का इस्तेमाल कर रही हूँ गाइस।
इस डेक से मैं देखूंगी, मैं ज़्यादा एनर्जीज नहीं निकालूंगी, रीडिंग बहुत लंबी हो जाएगी। मैं बस कुछ कुछ तीन ऑलमोस्ट मैं थ्री कार्ड्स यहाँ से पुल आउट करूँगी, तीन कार्ड्स निकालूंगी और उसी में जो निकलेगा वही आपके लिए जवाब होगा कि ये इंसान आगे क्या करेगा बचाने के लिए, इस रिश्ते को बचाने के लिए। सपने सपने देखना और उसे हकीकत में करना, इसमें बहुत डिफरेंस होता है, है ना। क्योंकि ऊपर वाले ने तो हमें बताया है, ईश्वर ने कह दिया है कि इस इंसान में वो करेज आ रही है, वो हिम्मत, ये इंसान कुछ ना कुछ दिखाने वाला है, तो क्या करेगा वो देखते हैं गाइस। यहाँ से अगर कुछ पॉजिटिविटी निकल कर नहीं पे आती है तो बस आपको डेथ के उस कार्ड को ध्यान में देना है गाइस। वो कार्ड बहुत सारी चीज़ें आपको बता रहा है, है ना, कि आपके पर्सन में अगर प्रॉब्लम है, अगर आपके पर्सन की तरफ से गलतियां हुई है, अगर आपके पर्सन नाकामयाब हुए हैं इस रिश्ते को बचाने के लिए, फिर भी मैं हूँ, ठीक है। डेथ का मतलब है कि मैं हूँ, मैं इस रिश्ते में फिर से नई बिगनिंग करूँगा। ईश्वर ने आपको ये कह दिया है ऑलरेडी। तो यहाँ पर जो भी निकल कर आए उसे आपको एक्सेप्ट करना है और ईश्वर के उस समय के लिए आपका आपको इंतज़ार करना है जहाँ पर रीबर्थ होगा आपका रिश्ता इस इंसान के साथ, ठीक है। मैं सिर्फ तीन एनर्जीज निकालूंगी गाइस, ठीक है। Queen of Pentacles, Knight of Swords. बस जवाब तो मिल चुका है, फिर भी मैं एक निकालती हूँ। The fool, ये हुई ना बात गाइस, वाह, ऑसम ऑसम ऑसम। बॉटम में सिक्स ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी निकल कर आई है। तो चलिए, एक्शन से ही भरा हुआ जो है कार्ड निकल कर आया है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस कनेक्शन के लिए इंसान क्या करेगा। सबसे पहले तो ये इंसान आपकी वैल्यू समझेगा। देखिए क्वीन ऑफ पेंटिकल्स आया है जो साफ साफ बता रहा है कि जिस तरीके से आपने इनकी मदद की है, है ना, प्यार के साथ साथ एक एक इंसान क्या करता है, जिसे हम प्यार करते हैं उसे अप, अपना सब कुछ ने, जो है सब कुछ हम दे देते हैं, है ना गाइज। हम अपने बारे में कभी नहीं सोचते। तो आप भी कुछ ऐसे ही हो जिन्होंने अपने बारे में कभी नहीं सोचा, हमेशा काइंड रहे हो, हमेशा इनके लिए आपने भला सोचा है, हमेशा इनको आपने दिया है। तो सबसे पहले तो ये इंसान आपकी वैल्यू समझेगा, है ना, कि आपने इनके लिए क्या किया है, आप इनके लिए मतलब दुनिया में आपसे ज़्यादा सपोर्टिव है ना, इनका भला चाहने वाला और कोई नहीं है। तो जितना आपने इनको दिया है गाइस उसकी वैल्यू समझेगा, कि आप और दूसरों में क्या है, ये कंपेयर करेगा सबसे पहले, है ना, कि दूसरे लोगों ने तो हमेशा इनको जो है बोझ दिया है, इनके ऊपर दायित्व जो है थोपा है, इनसे लेने की कोशिश की है, पर आप एक वो इंसान हो जिन्होंने इनको हमेशा जो है दिया है, है ना, खुले हाथों से आपने इनकी मदद की है, इनको प्यार दिया है, इनके लिए हमेशा काइंड रहे हो, तो आपकी वैल्यू ये इंसान सबसे पहले समझेगा, ठीक है। और दूसरी एनर्जी तो बिल्कुल देखिए तीनों ही कार्ड्स निकल कर आए हैं कि वो इस CONNECTION के लिए क्या करेगा, तो जंप लगाने वाला है गाइज। मैं आपको बता दूं, डेथ का कार्ड आया है। अब ये इंसान किसी और CONNECTION के बारे में नहीं सोचेगा, ना थर्ड पार्टी के बारे में सोचेगा, ना खुद की ज़िंदगी के बारे में सोचेगा, ना ना मान मर्यादा इज्जत के बारे में सोचेगा जो वो अब तक सोचता आया है। मैंने कहा ना कि बहुत ज़्यादा आप दोनों के बीच में, अ, रिलीजियस चीज़ों को लेकर बहुत प्रॉब्लम है, रिलीजियस या फिर, अ, जो है सोसाइटी को लेकर, फैमिली को लेकर आप दोनों के CONNECTION में प्रॉब्लम नज़र आई थी मुझे। तो मैं देख रही हूँ कि फुल के इस कार्ड से कि ये इंसान अब आपके लिए कुछ भी करेगा, you know, कि किसी भी एक्सटेंट पर चला जाएगा, किसी भी हद तक चला जाएगा, या ये अब परवाह ही नहीं करेगा, है ना। कोई ना कोई लीप ऑफ फेथ की एनर्जी होती है, यानी कि कोई ना कोई एक चांस, एक मौका ये, ये इंसान ज़रूर आपकी ज़िंदगी में वापस आने के लिए ये इंसान करने वाला है। देखिए आप इस पिक्चर को देखोगे आपको समझ में आ जाएगा। एक इंसान है जो नदी के ऊपर जो है बिना सोचे समझे, ज़िंदगी की परवाह किए बिना कि मरेंगे या ज़िंदा रह जाएंगे, अ, ठोकर लग जाएगी, चोट लग जाएगी, है ना, दुनिया क्या कहेंगे, लोग क्या कहेंगे, परिवार क्या कहेंगे, किसी चीज़ की परवाह है क्या? इस पिक्चर को आप देख लो। बस ऐसे ही ये इंसान कुछ ना कुछ इस CONNECTION को बचाने के लिए ये इंसान करने वाला है। ये इसे कैसे भी करके जो है इस CONNECTION को वापस ये इंसान पाना भी चाहते हैं और उसे फुलफिल करने के लिए छलांग लगाएगा ये इंसान, ठीक है। अब देखिए नाइट ऑफ सोर्ड्स खुद अपने आप में एक एक्शन निकल कर आया है जो ज़्यादातर लॉन्ग डिस्टेंस वालों को दिखाता है, है ना। ये इंसान देखिए अब जल्दबाजी मचाएगा। जैसे ही आपका ये डेथ जो आया था स्कॉर्पियो की एनर्जी ना, जैसे ही आपका ये, अ, पूरी तरीके से आप दोनों का कर्मा खत्म, आप दोनों के बीच की प्रॉब्लम्स खत्म होगी, वैसे ही एक रिबर्थ होने वाला है, नया जन्म होने वाला है। और वैसे ही ये इंसान डिलेस, देरी, सब्र करना, सोचना, ओवर थिंकिंग करना, है ना, ये सारी चीज़ें छोड़ेगा बिल्कुल, मतलब आपकी तरफ ही दौड़ लगाएगा ये इंसान, ठीक है। इस CONNECTION को बचाने के लिए इनमें इतनी जल्दबाजी होगी ना कि बहुत ज़्यादा समय लिया है मैंने, बहुत सोचा है मैंने, बहुत लंबा वक्त ले लिया है, है ना, पर अब मुझे ज़्यादा समय नहीं लेना है, मुझे बस अब झटपट फैसला करना है, झटपट जो है मुझे वापस जाना है। तो इस तरीके की जल्दबाजी में ये इंसान जो है आपकी तरफ छलांग लगा रहा है, आपके और इनके बीच के बीच के फासलों को जो है कम कर रहा है। देखिए दोनों ही एनर्जीज, मतलब पहले आपकी तरफ आएगा, जल्दबाजी में ये इंसान आएगा और ऐसे ऐसी चीज़ें आपके लिए करेगा ना, मतलब सोचेगा नहीं, समझेगा नहीं, ये इंसान बस कर, कर बैठेगा आपके इस CONNECTION को बचाने के लिए, समझ गए। तो दोनों ही एनर्जी एक्शन को लेकर निकल कर आई है। अब जो बॉटम में निकल कर आया है इसके बारे में मैं क्या कहूँ, ये बताता है फिर से देखिए वही चीज़ है, you know six of swords, यानी कि, अ, वा, वापस की वापसी की एनर्जी होती है कि जैसे ये इंसान बुरे वक्त में आपका साथ छोड़कर गया है ना, ये इंसान, इस इंसान ने कभी आपके बारे में नहीं सोचा है ना, ये इंसान बस बहती गंगा में हाथ धो लिया इस इंसान ने, है ना, और आपको जो है बिल्कुल आपके बारे में परवाह नहीं की है, है ना, कहीं पर ये इंसान जो है डर गया जो ऑलरेडी नजर आया था, तो ये इंसान वैसे ही अब वापस आपकी तरफ ट्रैवल कर रहा है, वापस कम बैक कर रहा है, है ना, परिस्थितियों से लड़ेगा आपके लिए, लोगों से लड़ेगा आपके लिए, है ना। ये इंसान जो है नेगेटिविटी से दूर होता जा रहा है और पॉजिटिव चीज़ों के तरफ जो है इनकी एनर्जीज बढ़ रही है। तो देखिए सारे के सारे वही एनर्जीज निकल कर आई है कि आपकी जब पर, आपके बारे में जब ये इंसान आपकी वैल्यू जब करने लगेगा ना, तो इस इंसान को ज़रा भी वक्त नहीं लगेगा, इस CONNECTION के लिए कुछ भी करने में इनको ज़रा भी वक्त नहीं लगेगा। और वही अवेकनिंग शायद you know कि आपकी वैल्यू समझाना, आपके प्यार की कदर करवाना, आपने इनके लिए क्या क्या किया है, you know compare करवाना, ये सारी चीज़ें ईश्वर कर रहे हैं, ठीक है। तो ईश्वर ही ये सारी चीज़ें इन्होंने ही प्लान की है। और ये इंसान अब जो है you know समझ रहा है, है ना, कि क्वीन ऑफ पेंटिकल्स मेरे लिए क्या था, है ना, इस इंसान ने मेरे लिए क्या किया था जो दूसरे नहीं कर पाए, हमेशा इस इंसान ने मेरे लिए किया है। तो जैसे ही इनकी ये अवेकनिंग हो गई, सोचो ये इंसान बस आपका हुआ और आपकी तरफ ही आया, और तब जो है आपको शिकायत करने की जो है ज़रूरत नहीं होगी, ये आपको शिकायत का एक मौका भी नहीं देगा कि तुमने मेरे लिए आज तक किया क्या है। आपके मन में ये सवाल आता भी होगा, आपने इनसे पूछा भी होगा कि तुमने आखिर मेरे लिए अब तक किया क्या है, मैंने तो तुम्हें सब, तुम्हारे लिए सब कुछ करके देख लिया, मैंने तो तुम्हें अपना दिल के साथ साथ अपना सब कुछ तुम्हारे ऊपर जो है मैंने लुटाया है, पर तुमने क्या किया है। तो अब वो आपको शिकायत का मौका मुझे नहीं लगता कि वो देगा गाइज, वो कुछ भी करेगा आपके लिए, कुछ भी करने के लिए तैयार है ये इंसान इस CONNECTION को बचाने के लिए, समझ गए। तो बहुत ही खूबसूरत रीडिंग आपकी निकल कर आई है पाइल नंबर वन, और मैं देख रही हूँ कि आप दोनों का रियूनियन बहुत जल्द होगा, क्योंकि यहाँ पर कोई हर्मिट नहीं आया है, यहाँ पर जो है कोई सब्र करने वाली या इंतज़ार करने वाली एनर्जीज निकल कर नहीं आई है, बल्कि बहुत फास्ट मूवमेंट निकल कर आए हैं। तो ज़्यादा इंतज़ार मुझे नहीं लगता कि आपको करने की ज़रूरत है। तो गाइज ये थी वो दो टॉपिक पर रीडिंग जो मैंने आज बिल्कुल डिफरेंट तरीके से की है। I hope आपको समझ में I hope आपको समझ में आ गया कि इनके मन में क्या है और इस CONNECTION के लिए वो अब आगे क्या करेंगे। अगर रीडिंग पसंद आई है गाइस तो वीडियो पर लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते and bye bye guys. Hey guys, welcome back. So जिन्होंने भी pile number two C E G I L J Q N R U T W और जेड सेलेक्ट किया है गाइस, चलिए देखते हैं। दो टॉपिक पर मैं आज रीडिंग कर रही हूँ। पहला ये कि उनके मन में क्या चल रहा है, दूसरा कि वो इस CONNECTION के लिए अब आगे क्या करेंगे, इस CONNECTION को बचाने के लिए क्या करेंगे, या इस CONNECTION में वापस आने के लिए क्या करेंगे, या कुछ भी नहीं करेंगे, पैसिव रहेंगे कुछ समय तक, है ना, या टोटली गिव अप करेंगे, या टोटली जो है आ, मतलब कुछ भी, है ना, इस CONNECTION के लिए इनका क्या, इनकी क्या जिम्मेदारियां हैं, उसे हम आज देखने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले रीडिंग की शुरुआत यूनिवर्स की तरफ से ही करना है हमें। यूनिवर्स वो है जो सब चीज़, सारी चीज़ों को देखती है, है ना। जो चीज़ें हमें नहीं दिखाई देती, जो चीज़ें हमें नहीं समझ में आती, वो यूनिवर्स को दिख जाती है, ईश्वर को दिख जाती है। इसलिए दो एनर्जीज मैं यहाँ से ले, ले रही हूँ आपके लिए, आपके पर्सन के लिए, ठीक है। देखते हैं क्या है इनमें। नंबर नाइन एग्जॉशन वाली एनर्जी निकल कर आई है, जो एक तरीके का ज्वालामुखी होता है, है ना। नंबर नाइन है understanding, wow beautiful energy, understanding और <laughs> एग्जॉशन, वाओ गाइस। चलिए टैरोट से देखिए, आज मैं रीडिंग कुछ अलग अंदाज से कर रही हूँ। इस डेक से मैं निकालूंगी कि उनके मन की भावनाएं क्या है, उनकी करंट एनर्जीज क्या है, वो क्या महसूस कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं। और दूसरे डेक से मैं ये निकालूंगी कि इस कनेक्शन के लिए वो आगे क्या करेंगे, ठीक है। तो आपको रीडिंग पूरी देखनी है, रीडिंग यहाँ पर ख़त्म नहीं होती है, ठीक है। तो दूसरे डेक का भी रीडिंग होने वाला है, तो आपको पहले इसे ख़त्म करना है, उसके बाद दूसरे डेक वाली एनर्जीज को भी हम देखेंगे, ठीक है। क्योंकि दो टॉपिक है तो मैं मैंने सोचा कि आज डिफरेंट डिफरेंट तरीके से ही एनर्जीज निकालूंगी मैं, समझ गए ना guys. Devil, oh my God, <laughs> King of Cups, क्या बात है। देखिए गाइस, ये तो बिल्कुल ना, ये नॉर्थ पोल और साउथ पोल जिसे हम कहते हैं ना, बिल्कुल ऑपोजिट एनर्जीज होती है। एक तरफ अट्रैक्शन है तो दूसरी तरफ प्यार है। क्या बात है गाइस, बिल्कुल ऑपोजिट एनर्जी। ये किस लिए ऐसा ऐसी एनर्जी निकल कर आई है आज।
फीलिंग्स में चेंजेस या फिर एनर्जीज में चेंजेस स्पिरिचुअल अवेकनिंग की वजह से ये हुआ है, कर्मा की वजह से ये हुआ है। मतलब डेविल और किंग ऑफ कप्स अचंभित करने वाली एनर्जीज है दोनों ही, टोटल डिफरेंट। चैरियट, क्या बात है, मेजर अरकाना दूसरा निकल कर आया है, डेविल एंड चैरियट। लो कर लो बात, आप साथ में आ गए हो तो साथ में रख देते हैं guys. King of cups with queen of cups, power power couple की energy. Oh my god, awesome awesome awesome, क्या बात है गाइस, मजा आ गया। Two of swords, judgement, <clears throat> Ten of Wands and uh, last but not the least uh, we have Magician. Okay, Magician आया है, बॉटम में नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है। क्या बात है गाइस, बहुत खूबसूरत कार्ड्स निकल कर आए हैं, बहुत खूबसूरत एनर्जीज निकल कर आई है। तो गाइस साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि आ, आज की रीडिंग में कैप्रिकॉन और कैंसर स्ट्रांग हो सकता है। ये आपके साइन हो सकते हैं, आपके पर्सन के हो सकते हैं। इसके अलावा तो वाटर साइन है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, एयर साइन जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि और हमें मिला है fire sign Leo, Sagittarius, Aries, Singh, धनु और मेष राशि, ठीक है। और नंबर नाइन आज की रीडिंग में इंपॉर्टेंट नजर आता है मुझे, क्योंकि यहाँ पर भी नंबर नाइन है, इधर भी बॉटम में नंबर नाइन ही रूल कर रहा है। तो गाइज इनके मन में क्या चल रहा है इसके बारे में सबसे पहले बात करते हैं। तो मैं एक बात आपसे कह दूं कि अगर आपका ये इंसान है ना, कार्मिक में भी आपके साथ था, कार्मिक कनेक्शन या फिर पास्ट लाइफ कनेक्शन जिसे हम कहते हैं, you know कि आप दोनों का फिर से इस, इस धरती पर जन्म हुआ है, आप दोनों का रिश्ता जुड़ा है, आप दोनों फिर से मिले हो, तो जो भी हो, हो सकता है कि कर्मा की वजह से ही टकराए थे या मिले थे या रिलेशनशिप में आए थे। अगर कार्मिक कनेक्शन भी है ना गाइज, तो आपको समझना है कि अब ये इंसान वैसा नहीं रहा है ना। कुछ लोगों के पर्सन मुझे ऐसा भी लग रहा है कि कुछ चीज़ों का नशा करते हैं, क्योंकि डेविल एडिक्शन को दिखाता है, नशे को दिखाता है, नशे के आदी है, है ना। इस इंसान को हो सकता है कि बहुत ज़्यादा सोने की आदत है, पीने की आदत है, है ना, स्मोक की आदत है, या फिर ज़्यादा किसी और चीज़ की लत है इस इंसान को। तो कुछ लोगों के पर्सन एडिक्शन में भी मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। एडिक्शन किसी भी तरीके का होता है, नशा किसी भी तरीके का होता है, तो सभी के लिए शायद ये अप्रोप्रिएट एनर्जी ना हो, पर कुछ लोगों के लिए ये डेफिनेटली आपके पर्सन ऐसी एनर्जी में भी है। तो अभी मैं देख रही हूँ कि गाइस कि कार्मिक तो है ही, है ना, कार्मिक आपका पार्टनर है। इसके साथ साथ अभी मैं देख रही हूँ कि ये इंसान आपको बहुत प्यार कर रहा है, you know, आपके लिए इतना ज़्यादा इनके मन के अंदर इमोशंस है, मतलब इनका दिल, इनके दिल में, इनके मन में क्या चल रहा है, आज का सवाल ये है। तो मैं क्या बताऊं कि इस इंसान के दिल में आपके अलावा You know मैं और कुछ नहीं देख पा रही क्योंकि यहाँ पर कपल की एनर्जी निकल कर आई है। ये इंसान आपके लिए इस नशे, आपके लिए इस नशे में है ना, इनको एक ऐसा एडिक्शन हो रखा है, बार बार आपकी याद आ रही है, बार बार आपको मिस कर रहे हैं, बार बार आपको सोच रहे हैं, बार बार आपके प्यार के लिए तड़प रहे हैं, बार बार आपकी कमी का एहसास होना, बार बार आपके लिए तड़पना, बार बार आप, आपके सपने देखना, क्योंकि यहाँ पर देखिए नाइन ऑफ सोर्ड्स भी आया है, इसलिए कह रही हूँ कि ये आपको सपने, आपको सपने में भी देख रहे हैं। तो इस इंसान का प्यार मैं देख रही हूँ कि बिल्कुल चेंज हुआ है। एक, एक डेविल की एनर्जी से अगर कोई इंसान आपको किंग ऑफ कप्स की एनर्जी में आपको प्यार कर रहा है, तो अब आप खुद सोचो कि ये इंसान आपके लिए कितना ज्यादा तड़प रहा है। इनके मन में मुझे आपके अलावा कुछ और नजर आ नहीं, नहीं, नहीं रहा गाइस। हाँ, हालांकि कुछ सिचुएशन यहाँ पर ऐसी है जो इनकी प्रॉब्लम्स को, इनकी मजबूरियों को, इनकी परेशानी को दिखा रहा है, पर on the top of all feelings, सारी फीलिंग्स से ऊपर जो है आपकी फीलिंग्स, आपका प्यार, आपके लिए ही ये इंसान जो है एक तरीके से जी रहा है। ऐसी एनर्जीज मैं इनकी देख रही हूँ गाइस। देखिए बिल्कुल ये क्या होता है, किंग, किंग एंड क्वीन की एनर्जी क्या होती है, क्या होती है गाइज? ये होती है पति पत्नी की एनर्जी, ये होती है वाइफ। इसे मैं गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड की एनर्जी, क्रश की एनर्जी कहूंगी ना, तो ये बहुत बड़ा नाइंसाफी हो जाएगा पाइल नंबर टू। ये होती है वाइफ और हस्बैंड की एनर्जी, जिसे ईश्वर ने जोड़ा है, जिसकी जोड़ी ईश्वर ने बनाई है, जिसे ईश्वर ने चुना है, जिसके साथ ये इंसान अपनी जिंदगी जीना चाहता है, जिसके साथ ये इंसान प्यारे प्यारे बच्चे जो है, अ, पैदा करना चाहता है, जिसके साथ एक घर बसाना चाहता है, जिसके साथ जीना चाहता है, जिसके साथ मरना चाहता है और बुढ़ापे तक जिसके साथ रहना चाहता है। तो वैसी एनर्जी आपके पर्सन आपको फील कर रहे हैं। You know ये आपको अपना, अपना बेटर हाफ महसूस कर रहे हैं। इनके मन में आपकी जो जगह है, इनके मन में जो आपका, आपका एक प्लेस है, प्लेसमेंट जिसे हम कहते हैं ना, हर चीज़ का, हर रिश्ते का एक, एक जगह होता है, है ना। किसी को हम ब्रदर कहते हैं, किसी को सिस्टर कहते हैं, किसी को मदर कहते हैं, है ना, किसी को रिश्तेदार कहते हैं, अंकल कहते हैं, आंटी कहते हैं, फूफी कहते हैं, फूफा जी कहते हैं ना। पर आपका जो स्थान है इस इंसान के मन में देखिए, है ना, एक पत्नी की तरह, एक पति की तरह जो है इन्होंने अपने, अपने मन में आपको एक जगह दे रखी है। मतलब इसके अलावा ये आपको किसी और नजर, नजर से या नजरिए से नहीं देख रहा है ये इंसान। बेटर हाफ, आप इनके शरीर का एक अंग हो, है ना, आप इनकी जिंदगी हो, आप इनका सब कुछ हो, जिसके साथ ये अपनी पूरा पूरा भविष्य देख रहे हैं। तो इनके मन में आपको लेकर ये भावना है that you are their better half, जो हो आप ही हो, समझ गए। तो ये है इनकी मन, मन की वो प्रबल भावना है जो ये महसूस करे। अब चलिए बाकी तो बातें तो जो है ये प्राइम, ये जो है बिल्कुल बेसिक सी चीज़ें हैं जो हर रिलेशनशिप में होती है, जो हर, हर प्यार करने वालों के बीच में प्रॉब्लम बन के खड़ी होती है। तो जो बॉटम में रूल कर रही है उसके बारे में सबसे पहले बात करते हैं। यहाँ पर आया है टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है ना। ये देखिए, ये जो कार्ड्स आए हैं ये मैं सिर्फ इनकी फीलिंग्स और इमोशंस की बात कर रही हूँ। कनेक्शन के लिए क्या करने वाले हैं वो मैं दूसरे डेक से बाद में निकालूंगी। हालांकि यहाँ पर बेहतरीन एक्शन निकल कर आया है, फिर भी मैं इन्हें जो है आज आपको नहीं बता रही, बस इनकी इमोशंस के बारे में बात कर रही हूँ, ठीक है। तो नाइन ऑफ सोर्ड जो आया है गाइज, ये बता रहा है इनकी बेचैनी को। जानते हो कि ये, ये जो है रातें जो बीत नहीं रही, जो कट नहीं रही, जहाँ पर ये इंसान सो नहीं पा रहा, जहाँ पर ये इंसान, अ, गिल्ट में है, रिग्रेट में है, पछतावे में है, परेशान है, है ना, नींदें गायब है इस इंसान की, है ना, बेचैनी महसूस कर रहा है, बुरे बुरे ख्वाब आ रहे हैं, है ना। तो ये क्यों हो रहा है, इसके पीछे की वजह क्या है? इसके पीछे की वजह ये है गाइस कि ये इंसान आपके लिए इतना प्यार महसूस कर रहा है, आपको अपना ये चाहता है कि इस, इस बेड के बगल में आप हो, you know, ये चाहता है कि ये ऐसे सिंगल ना तड़पे, ये चाहता है कि ये काश इनके पास आप हो ताकि ये आपको अपना सब कुछ बयां कर सके, सब कुछ बता सके, अपने बेचैनी की वजह बता सके, अपने दिल का दर्द बता सके, अपनी खामोशी के पीछे की वजह बता सके, है ना। वो सारी चीज़ें ये आपको अपने बगल में महसूस करना चाहते हैं, पर आप इनके बगल में नहीं हो, आप इनके बेड में नहीं हो, आप इनके करीब नहीं हो, है ना। तो ये चीज़ है, ये वजह है कि ये इंसान इतना ज़्यादा अभी जो है तकलीफ महसूस कर रहा है। टोटल ये जो है बॉटम की एनर्जी कभी जो है मिस नहीं होती गाइस, ये फेल नहीं होती बॉटम की एनर्जी, समझते हो ना। ये इन सारी भावनाओं से ऊपर है, है ना, इनका रिग्रेट इनकी भावनाओं से ऊपर है, समझ रहे हो। तो बहुत ज़्यादा रिग्रेट वाली एनर्जी में आपके पर्सन नज़र आए हैं और मन में बहुत ज़्यादा दर्द भी मुझे नज़र आ रहा है, तकलीफ़ मुझे नज़र आ रही है। वो सेम वही है कि आप इनके साथ नहीं हो अभी, ये आपको अपना सब कुछ मानते हैं, मान रहे हैं, आपके प्यार को, प्यार की कमी कहीं ना कहीं इस इंसान को न सोने दे रही है ना जीने दे रही है। तो इस तरीके का इनका मन का भावना मुझे यहाँ पर नज़र आया है गाइज। अब बात करते हैं हम टू ऑफ सोर्ड्स के बारे में, है ना। कुछ चीज़ें ऐसी हैं गाइस जिसकी वजह से ये इंसान बहुत ज़्यादा परेशान है। You know two of swords हमेशा देखिए यहाँ पर भी जो है इमोशंस की कमी नहीं है, यहाँ पर भी जहाँ भी पानी नज़र आ गया ना गाइस, आप समझ लो उस इंसान के मन में प्यार है। जहाँ भी कप नज़र आ गया आप समझ लो इस इंसान के मन में आपके लिए प्यार है। तो यहाँ पर भी देखिए समस्याएं तो है, है ना। इनको पता है कि आ, मेरी ज़िंदगी उतनी आसान नहीं है, है ना। मेरी ज़िंदगी में कुछ फैसले ऐसे हैं जो मैं ले नहीं पा रहा या ले नहीं पा रही। मेरे ज़िंदगी में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसका, जिसका असर जो है मेरे रिश्ते पर पड़ गया है, जिसकी वजह से मुझे मेरा रिश्ता मुझसे छूट गया है ना। तो कन्फ्यूजन यहाँ पर डेफिनेटली इनके एनर्जीज में है। इसके वजह से ये इंसान जो है अपनी भावनाओं में सीमित है, भावनाओं को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे, आपके सामने दिखा नहीं पा रहे because of this two of swords. तो एक पलड़ा जो है आपका है, तो दूसरा पलड़ा यहाँ पर किस चीज़ का है, किस चीज़ को लेकर ये इंसान अपने मतलब इनको ना इतने दबाव में ये इंसान है ना कि जिसकी वजह से ये इंसान देखिए आपको, आप इनकी ज़िंदगी में हो, भावनाओं में हो, मन में हो, मस्तिष्क में हो, जगह पर, सारी जगह पर आप छाए हो, फिर भी ये इंसान जो है इतना मजबूर है कि ये आपको अपना एक्सप्रेशंस नहीं दिखा पा रहा, शेयर नहीं कर पा रहा। कारण क्या है? इस दूसरी तलवार के पीछे की वजह है ten of swords, sorry ten of wands. अब ये टेन ऑफ वैंड्स किस चीज़ को इंडिकेट करता है गाइस? दायित्वों को इंडिकेट करता है, बर्डन्स को इंडिकेट करता है, है ना। ये जो है परिवार को दिखाता है, ये किसी चीज़ के बोझ के होने को दिखाता है। तो ये जो दूसरी तलवार लटकी हुई है वो है इन, इस इंसान का बोझ, जहाँ पर ये इतना ज़्यादा प्रेशर महसूस करता है ना कि कभी वो मौका ही नहीं मिल रहा, यू नो कि एक के बाद दूसरी बर्डन जो है थोप दी जाती है, दूसरे के बाद तीसरा बर्डन जो है कंधों पर लाद दिया जाता है। तो कहीं ना कहीं इस बर्डन की वजह से इस इंसान ने अपने प्यार को किया है सेक्रीफाइस। समझ गए? तो मेरे, मैं मुद्दे पर आना चाहती थी कि जो आज ये जो एक, जो एक जोड़ी जुदा हुई है ना, जो आप दोनों का जो एक डिवाइन कनेक्शन जुदा हुआ है ना, तो उस पीछे की वजह बहुत बड़ा हैवी एनर्जी है और वो है फैमिली की एनर्जी हो सकती है ये टेन ऑफ वैंड्स, या फिर जो है कोई ना कोई वर्कलोड हो सकता है, या फिर हो सकता है कि कहीं ना कहीं समाज की तरफ से आया हुआ प्रेशर है ना। तो ये प्रेशर ये इंसान महसूस कर रहे हैं, जिसकी वजह से इस इंसान ने कहीं ना कहीं कुर्बानी दी है, या फिर कुर्बानी तो मैं क्या कहूँगा, जो इंसान अभी भी आपके प्यार में खोया हुआ है, आपके प्यार के नशे में है, है ना, वो इंसान आपकी कुर्बानी क्या देगा? वो तो अभी भी देखिए, अभी भी सेल्फ डाउट में है, ये अभी भी जो है कंफ्यूजन के स्टेट में है, है ना, कि मैंने जो किया है क्या उससे मैं खुश हूँ, क्या उससे मैं, मुझे राहत मिल गई, क्या उससे मेरा सपना पूरा हो गया, है ना। मैंने सेक्रीफाइस तो कर दिया, मैंने कॉम्प्रोमाइज़ तो कर दिया, पर अभी भी मैं क्यों इनके लिए, है ना, फीलिंग्स महसूस करता हूँ, क्यों अभी भी मैं इनको जो है भूल नहीं पा रहा, क्यों अभी भी मैं इनको अपनी ज़िंदगी से जो है काट कर नहीं फेंक रहा, या फिर इन, इनसे जो है अलग नहीं हो पा रहा, वजह क्या है। तो अभी भी यहाँ पर ये इंसान सेल्फ कन्फ्यूजन में या सेल्फ डाउट में या फिर सेल्फ डिसीजन लेने में थोड़ी सी यहाँ पर हिचकिचाहट नजर आई है, पर प्यार में इनकी कोई कमी नहीं है, प्यार में कोई डाउट मत रखना पाइल नंबर टू, समझ गए। तो जो भी हुआ है प्रॉब्लमेटिक यहाँ पर चीज़ें जो है वो टेन ऑफ वैंड्स ही है, दायित्व है गाइस, बोझ है, थकान है, समझ गए, थकान की वजह से किया गया सेक्रीफाइस है। तो अब बाकी बातें करते हैं जजमेंट के बारे में। अब ये तो बड़ा कार्ड है, जैसे कि चैरिट बड़ा कार्ड है। अब जजमेंट तो इस इंसान के मन की भावना में ये नजर आता है कि ये इंसान जानता है ना कि आप दूर हुए तो किससे दूर हुए, अपने ही दिल से दूर हुए हैं, अलग हुए तो किससे हुए, अपने प्यार से ही अलग हुए हैं, है ना। नाइंसाफ़ी की तो किससे की, अपने प्यार से ही की और खुद से की, है ना। इनको इस बात का एहसास है कि मेरा जो भी फैसला था वो, वो अप्रोप्रिएट नहीं था, वो सही नहीं था, वो गलत था। मुझे पता है कि मैंने गलत डायरेक्शन पर मैंने अपना कदम उठाया है, मुझे पता था कि मैंने जिस इंसान को ठुकराया वो मेरी सबसे बड़ी गलती थी, है ना। मैंने ऐसे इंसान को ठुकराया जो मेरे लिए एक वरदान था, जिसे ईश्वर ने मेरे लिए चुना था, जिसे ईश्वर ने मेरे लिए बनाया था, जिससे मैंने बहुत प्यार किया था और जिसने मुझसे बहुत प्यार किया था। तो इनको इस बात का एहसास है गाइस, कि गलती मुझसे हुई है, गलत मैं हूँ, मेरा फैसला गलत था, मेरा डिसीजन गलत था, है ना। तो इन सारी चीज़ों का एहसास यहाँ पर है और ये होती है रीयूनियन करने की इच्छाएं कि मुझे जो है अपना पार्टनर वापस चाहिए, मुझे अपना रिश्ता वापस चाहिए। जजमेंट हमेशा रीयूनियन की एनर्जी होती है, समझ गए। रिकॉन्सिलेशन की एनर्जी होती है, वापस जुड़ने की एनर्जी होती है। मैं चाहत की बात कर रही हूँ, इच्छाओं की बात कर रही हूँ जो इनके मन में है। This person really wants to reconnect with this relationship. इस रिश्ते में इंसान वापस जुड़ना चाहते हैं गाइज, है ना, समझ गए। क्योंकि इनको पता है कि आज मेरी जो यहाँ पर दशा हुई है, जो दुर-, दुर्दशा मेरी हो रही है, उसके पीछे का मेरा ये गलत फैसला ही था। तो इनके मन में ये, ये जो है डेफिनेटली भावना आ चुकी है, पैदा हो चुकी है। अब बात करते हैं चैरिट के बारे में। चैरिट के बारे में क्या बताएं, ये इंसान खुद जो है इस रिलेशनशिप को लेकर इतना ज़्यादा you know अब इतना ज़्यादा इनका ये इस मुकाम पर है ना कि ये अब चाहते हैं कि अपने प्यार को पाने के लिए मुझे अब कुछ भी करना है। ये इनकी ऐसी प्रबल भावना इनके मन में नजर आई है, है ना, कि जैसा भी कंडीशन हो मुझे इस रिश्ते को, ये जो जोड़ी है इसे सक्सेसफुल बनाना है। क्योंकि चैरिट हमेशा बड़ा फैसला, जिस फैसले को लेने की दिक्कत यहाँ पर इनको हो रही है ना, इसी एनर्जी से ये इंसान निकल, निकलना चाहते हैं और कुछ बड़ा आप दोनों के इस कनेक्शन के लिए करने के बारे में सोच रहे हैं। बोल्ड डिसीजन, सक्सेसफुल रिलेशनशिप को बनाना, है ना, आपके लिए किसी के साथ लड़ाई करनी भी पड़े, लड़ना भी पड़े, लड़, है ना, हारना भी पड़े, कुछ भी करना पड़े, आपकी तरफ ही बढ़ने की सोच ये इंसान रख रहा है। अब इसे पूरा करता है या नहीं, ये मैं दूसरे डेक से निकालूंगी जो इनकी भावनाओं में है, you know कि इस कनेक्शन को कैसे भी जीत, जीतवाना है, विक्ट्री हासिल करनी है, फाइनल कुछ ना कुछ तो करना ही है। ऐसे हमेशा जो है क्रॉस रोड पर खड़े होकर दो धारी तलवारों के बीच में निशाना बनकर, है ना, कुछ होगा नहीं, है ना। अगर मुझे, मुझे कुछ करना ही होगा इस रिलेशनशिप को, इस डिवाइन कनेक्शन को बचाने के लिए, I have to do something, ये भावना इनके मन में है। हालांकि ये मेजर अरकाना है, आप जानते हो कि जो सोचा है वो पूरा होगा, है ना। ये इसका मतलब ये होता है कि जो आपके पर्सन यहाँ पर सोच रहे हैं ना, उसे अंजाम तक पहुंचाएंगे। मेजर अरकाना इसे हम कहते हैं, है ना। ये अंजाम तक पहुंचेगी भी, क्यों? क्योंकि यहाँ पर देखिए मैजिशियन भी आ गया है, है ना। अब मैजिशियन खुद अपने आप में एक जो है बड़ा एनर्जी है, जो ये बता रहा है कि सच में ये इंसान जो भी यहाँ पर महसूस कर रहा है उसमें सत्यता है, उसमें कोई भी किसी भी बात की झूठ नहीं है। ये इंसान आपके लिए पागल जैसा पागलपन है, क्योंकि देखिए पागलपन की एनर्जी, डेविल का कार्ड आया है, एडिक्शन का कार्ड आया है, साथ में प्यार का कार्ड भी आया है। तो लव एंड लस्ट दोनों ही इस इंसान की एनर्जी में आपके लिए निकल कर आया है। प्यार भी है, सेक्सुअल चीजें भी आपके लिए महसूस करता है, आप में ही डूबा है, आप में ही खोया है, आपके ही प्यार में ये इंसान जो है अपने लिमिट को क्रॉस करने के बारे में सोच रहा है कि मेरे जितनी हदें नहीं है ना, मतलब मेरे में जितना पावर नहीं है, अब उससे भी बढ़कर मुझे कुछ करना ही होगा। चैरिट इसे बताता है और मैजिशियन इसे सपोर्ट करता है कि तुम जो करने के लिए सोच रहे हो उस पर मेरी सहमति है, उस पर मैं तुम्हें सपोर्ट कर रहा हूँ।
तुम बस कदम आगे बढ़ाओ, मेरी ब्लेसिंग तुम्हारे साथ है, है ना। मैं तुम्हें इस CONNECTION को भूलने नहीं दूंगा, मैं तुम्हें इस CONNECTION से दूर होने नहीं दूंगा। तुम चाहो भी तो इस इंसान को तुम भूल नहीं सकते, मैं तुम्हें याद दिलाता रहूंगा। That is called magician. समझ गए? मतलब आपके पर्सन ना रास्ता भटकने की भी कोशिश करे ना, आपसे दूर होने की भी कोशिश करे, तो मैजिशियन हमेशा इन्हें समझाता रहेगा कि मैं तुम्हें याद दिलाता रहूंगा भाई, तुम इस CONNECTION से दूर नहीं हो सकते, तुम, तुम इस CONNECTION से भाग नहीं सकते। समझ गए? तो इस तरीके का पावरफुल आप दोनों का CONNECTION है गाइज, जहां पर जो है you know मजबूरी आ सकती है, परेशानी आ सकती है, कभी-कभी गलत फैसले लिए जा सकते हैं, पर भूलना या फिर भुलाना that is not possible. इस रिश्ते में ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि यहाँ पर तो एडिक्शन विथ लव दोनों का कॉम्बिनेशन है, है ना। तो अभी ये जो चीज़ें टेम्प्रेरी चल रही है, जहाँ पर आपके पर्सन डेफिनेटली कोई ना कोई स्ट्रॉन्ग एक्शन लेने के बारे में सोच रहे हैं, वो होकर भी रहेगा, है ना। कोई ना कोई अनएक्सपेक्टेड पावर आप दोनों के रिलेशनशिप में आने वाली है। ईश्वर, एंजल्स, यूनिवर्स, स्पिरिट गाइड्स, आपके एंसेस्टर्स, सारे के सारे जो है आप दोनों की मदद भी करेंगे इस इंसान को इस परिस्थिति से निकालने के लिए, है ना। इस, इस, इस दोधारी तलवार से एक फैसला लेने के लिए जो है ईश्वर इनकी डेफिनेटली मदद करने वाले हैं, इस बात की तो गारंटी है गाइस। अब बात करते हैं ऊपर के दो कार्ड्स के बारे में। ये बताती है एग्जॉशन, जो एक तरीके का ज्वालामुखी होता है, एक घुटन होती है, जो ऑलरेडी हमें यहाँ पर भी देखे नंबर 9 सेम एनर्जी है ना, निकल कर आ चुकी है कि ये इंसान घुटन में है, ये इंसान, इस इंसान के अंदर एक, एक ऐसा भयंकर दर्द छु-, छुपा हुआ है जिसे वो निकाल नहीं पा रहे, जिसे वो, अ, you know मतलब अंदर ही अंदर एक, एक तरीके की बीमारी हो चुकी है, एक तरीके की बीमारी है जो इन्हें हर पल खाए जा रही है। और वो, वो, वो घुटन किस चीज़ को लेकर है कि वो आज आपके साथ नहीं है, इनका, इनका जो पार्टनर है ना, इनका पार्टनर इनके साथ नहीं है, ये घुटन इसी चीज़ को लेकर यहाँ पर मची हुई है, समझ रहे हैं? तो ज्वालामुखी फटेगा और चैरिट यहाँ पर निकलेगा। अब बस आप इतना सिंपली मैं आपको बता रही हूँ कि जिस दिन इस इंसान का ज्वालामुखी फटा, अंदर का जो है ना गुस्सा फटा है ना, जो यहाँ पर लगा हुआ है ना कि दबा रहे दबा रहे दबा रहे, प्रेशर दिए जा रहे लोग है ना, बिल्कुल इनको जीने नहीं दे रहे, ये इंसान जो है दबा हुआ सहमा हुआ, जो लोग इनसे करवा रहे हैं या कह रहे वो चुपचाप करता जा रहा है, तो ये बहुत ज़्यादा स्टोर होता जा रहा है, इनके अंदर स्टोर हो रहा है। और जिस दिन फटा, जिस दिन फटा गाइस, निकला ये इंसान चैरिट के एक्शन में, समझ गए? तो वो, वो स्टोर हो रहा है यहाँ पर। अब एग्जॉशन का कार्ड आया है, तो आपको समझना है कि इस इंसान की परिस्थिति अभी कैसी है, घुटन है। अब अंडरस्टैंडिंग का कार्ड आया है, ये इंसान आपके प्यार को समझता है, देखिए इस CONNECTION को समझता है, इनको पता है कि अगर, अ, इस पूरे ब्रह्मांड में, इस दुनिया में अगर इनको कोई समझता है तो वो आप हो, है ना, बस आप हो, है ना। प्यार अगर इनको कोई दे सकता है तो वो आप हो। आप वो इंसान हो जिसने हमेशा इनको समझा है, इनकी मजबूरियों को समझा है, हमेशा जो है चाहे इनकी गलती रही हो, आपने इनकी, अ, जो है गलत फैसले को भी ना आपने एक्सेप्ट किया है, इतना ज़्यादा आप में अंडरस्टैंडिंग है। तो इस इंसान को आपके बारे में सारी चीज़ें पता है गाइज, ये जानता है कि अंडरस्टैंड, अ, जो है आपसे बेहतर इनको कोई नहीं कर सकता। आप दोनों के CONNECTION में बहुत ज़्यादा समझदारी है गाइस, समझ रहे हो, बहुत ज़्यादा अपनापन है इस, इस CONNECTION में जो ईश्वर ने कहा है। और डेफिनेटली ये इंसान कुछ ना कुछ ऐसा बेहतर आपके लिए करने वाला है जो आने वाले समय में आपको नज़र भी आ जाएगा, है ना, दिख भी जाएगा, क्योंकि इनकी भावनाओं में जो चीज़ें हैं उसे ईश्वर जो है, अ, पूरा करेगी, है ना। अगर ये नहीं कर पाया तो ईश्वर इनसे ज़बरदस्ती करवाएगा, है ना, कि तुम्हें एक्शन लेना है। अगर तुम खुश होना चाहते हो, अगर तुम ज़िंदगी जीना चाहते हो तो तुम्हें जो है एक्शन लेना पड़ेगा। तो ईश्वर इस चीज़ में बिल्कुल हेल्प करने वाली है। मैजिशियन आया है, अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होंगी आप दोनों के रिलेशनशिप में, CONNECTION में। तो चलिए अब देखते हैं कि इस CONNECTION को बचाने के लिए आपके पार्टनर क्या करेंगे, है ना। <clears throat> इसे मैं दूसरे डेक से निकालने वाली हूँ गाइस। मैं तीन एनर्जीज यहाँ से ले रही हूँ, जो भी निकले गाइस, ठीक है, आपको उसे एक्सेप्ट करना है, ठीक है, क्योंकि हमें दिखा है चैरियट निकल कर आया मेजर अरकाना से, मैजिशियन निकल कर आया है, जो हमें बता रही है कि अगर तुम्हारे पोर्शन कुछ नहीं कर पाए ना तो हम तुम्हारे पीछे हैं। ईश्वर ने आपसे ये कहा है कि हम वो सारी चीज़ें करेंगे, तुम्हारे फेवर में करेंगे, जजमेंट तुम्हें मिलेगा, अ, जो है बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड वे में ये इंसान वापस तुम्हारी ज़िंदगी में आएगा, जो इन्होंने अभी तक आपके लिए किया नहीं है वैसे फैसले आपके लिए ले, लेगा, आपके लिए लड़ेगा ये इंसान, आपके पास आएगा ये इंसान, चैरियट, है ना। तो वो एक होना ही है, वो चीज़ें होनी ही है। पर यहाँ पर हम देखेंगे कि आपके पर्सन क्या एक्शन लेना, ईश्वर जो करना है वो तो करेगा ही गाइज, है ना। आपके पर्सन इस CONNECTION के लिए क्या कर, करेंगे ये देखते हैं, ठीक है। Ten of Cups, wow. <clears throat> Four of Swords, one more, Five of Swords, wow. Guys, bottom में देख लो, ओ my God, जो सेम वहां पर निकल कर आया था King of Cups and Two of Cups की एनर्जी, वही यहाँ पर हमें सोलमेट की एनर्जी देके फिर से निकल कर आई है, है ना। क्या दमदार कार्ड्स, क्या दमदार एनर्जीज है गाइस। तो मैं आपको बताती हूँ, कि इस प्योर कनेक्शन को ले, लेकर, इस डिवाइन कनेक्शन को लेकर ये इंसान आखिर क्या करेगा आगे, ये, ये हमें जानना है। तो मैं आपको बता दूं गाइस, सबसे पहले कुछ दिनों तक या कुछ समय तक ये इंसान बहुत ज़्यादा you know एक, एक लड़ाई लड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर फ-, फाइव ऑफ सोर्ड्स आया है, फोर ऑफ सोर्ड्स आया है। जो फोर ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर रेस्ट को दिखाता है, है ना, रेस्टिंग पोजीशन होता है ना ये गाइस, कि ब्रेकअप हुआ है तो बहुत ज़्यादा चीज़ें सोचेगा, जैसे कि नाइन ऑफ सोर्ड्स भी नजर आया था इनके बॉटम में कि बहुत ओवर थिंकिंग कर रहा है, रिग्रेट कर रहा है। तो फोर ऑफ सोर्ड्स बता रहा है कि इस इंसान को थोड़ा समय लगेगा, खुलने में समय लगेगा, अपने प्यार को एक्सप्रेस करने में समय लगेगा, आपकी तरफ आने में समय लगेगा। ये इंसान बहुत सारी चीज़ों को ना ये तोल मोल करेगा, ये, ये मतलब ओवर थिंकिंग, अगर आपको एक माइंड, एक लाइन में बताऊं तो ओवर थिंकिंग बहुत करेगा। इस कनेक्शन को कैसे बचाना है, जो प्रॉब्लम्स मेरी ज़िंदगी में है उससे कैसे निकलना है, परिवार का अगर बोझ है तो उन प्रॉ-, उस बोझ को कैसे सेटल, सेटल करना है, कैरियर को कैसे प्रायोरिटीज़ देनी है, जो लोग हमारे खिलाफ है उन लोगों को कैसे मनवाना है, है ना। तो ये सारी चीज़ों के लिए, लिए ये इंसान थोड़ा वक्त लेगा, समझ गए, रेस्ट करेगा, है ना। आप, आप जल्द जल्दबाजी मचाओगे या ये जल्दबाजी मचाएगा, ऐसा नहीं है, है ना। सोच समझ कर ये इंसान एक फैसला लेगा। अब वो फैसला क्या होने वाला है, फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी आई है जो बता रही है कि ये इंसान बहुत कोशिश करेगा गाइज, समझ रहे हो। ये इंसान, अ, जो है इस रेस्ट के बाद जब ये निकलेगा, अपने इस एक्शन से निकलेगा, अपने इस गुफा से निकलेगा, अपने इस बंद कमरे से निकलेगा, ये इंसान हर संभव कोशिश करेगा इस कनेक्शन के लिए फाइट बैक करेगा। ये समझ लो आप, यहाँ पर जो फाइव ऑफ सोर्ड्स आज निकल कर आई है, ये फाइट बैक की एनर्जी है आज रिलेशनशिप में, ठीक है। क्योंकि टेन ऑफ कप्स को अगर इस इंसान को पाना है, आपके साथ रिश्ते को सफल बनाना है, आपके साथ घर परिवार बनाना है, तो इस इंसान को बहुत सारे लोगों से लड़ना है। मैं आपसे साफ साफ कह रही हूँ कि इतनी आसानी से आप दोनों को ये टेन ऑफ कप्स नहीं मिलेगा। चैरिट निकल कर आया था जो बता रहा है कि ये इंसान आपके लिए फैसला लेगा, पर उस फैसले को लेने के लिए भी इनको पहले लड़ना होगा। लोग इन्हें हराने की कोशिश करेंगे, लोग, लोग इन्हें भड़काने की कोशिश करेंगे, लोग इनके और आपके बीच में समस्याएं पैदा करने की कोशिश करेंगे। लोगों की तरफ से बहुत ज़्यादा you know यहाँ पर तकलीफें, प्रॉब्लम्स, यहाँ पर जो है हर्डल्स जो है, आप दोनों के रिश्ते में डालने की लोग बहुत ज़्यादा कोशिश करेंगे, है ना। और इस इंसान का फाइट बैक यहाँ पर नजर आया है, तो लड़ेगा ये इंसान। वाह गाइस, लड़ेगा ये इंसान इस टू ऑफ कप्स को पाने के लिए, यानी कि आपके कनेक्शन को पाने के लिए, और टेन ऑफ कप्स को पाने के लिए, यानी कि आप दोनों के रिलेशनशिप को ये बनाएगा, ये बचाएगा, और आप दोनों का एक होना, यही यहाँ पर निकल कर आया है। That is ten of cups. Finally problems के बावजूद, फाइनली झगड़ों के बावजूद, फाइनली बहुत सारे लोगों को हराने के बाद आप दोनों का देखिए री-, रीयूनियन और रिकनेक्शन यहाँ पर सक्सेस विक्ट्री यहाँ पर आप दोनों का नजर आ चुका है। समझ गए, मतलब ये कुछ भी करेगा ये इंसान, पर पहले बहुत लंबा वक्त या फिर बहुत समय ये इंसान लेगा गाइज, ठीक है। इतनी जल्दी से, इतनी आसानी से ये इंसान मतलब यू नो एक तरीके से छलांग नहीं लगाएगा, ये प्लानिंग्स करेगा, क्योंकि इनको किसी भी हालत में आपको वापस पाना है। ये आपको बहुत प्यार करता है ये इंसान, ये आपको सोलमेट मानता है, अपने शरीर का आधा हिस्सा ये इंसान आपको मानता है गाइज। और इसको पाने के लिए बहुत सारा संघर्ष यहाँ पर नजर आ रहा है और ये संघर्ष भी करेगा गाइज। और फाइनली मैं देख रही हूँ कि आप दोनों का एक होना तय है यहाँ पर, ब्लेसिंग्स है यहाँ पर, which is ten of cups. आप दोनों का एक परिवार है यहाँ पर, परिवार में ढेर सारी खुशियां हैं और बाल बच्चों के साथ है गाइज, है ना। तो ये एक बहुत ही डिवाइनली कनेक्टेड रिलेशनशिप है, जिसे मैंने कहा ना कि ये इंसान हारेगा भी, हराने की भी अगर आप दोनों को कोशिश की, की जाएगी तो वहाँ पर मैजिशियन आया है जो बता रहा है कि मैं तुम्हारे रिलेशनशिप को प्रोटेक्ट करूँगा, मैं तुम्हारे जो है, मैं तुम्हारे बैक में हूँ, मैं तुम्हारे, तुम्हें सपोर्ट करूँगा, क्योंकि वो ईश्वर खुद चाहती है कि ये रिश्ता आगे बढ़े, ईश्वर खुद चाहती है कि आप दोनों एक हो, आप दोनों का सोल टू सोल कनेक्शन है पाइल नंबर टू। इसे आपको समझने की ज़रूरत है। इतना, इतना कच्चा रिश्ता नहीं है जिसे यू नो लोग आकर तोड़ जाए, जिसे जो है एक ब्रेकअप तोड़ जाए, जिसे जो है जो अंडरस्टैंडिंग आप दोनों के बीच में नहीं है वो अंडरस्टैंडिंग मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से टूट जाए। इतना कच्चा, इतना हल्का ये रिश्ता है नहीं, है ना। आप दोनों भी जो है इसे तोड़ना चाहोगे ना तो ईश्वर आप दोनों को ये करेगा गाइज, समझ रहे हो ना। बहुत स्ट्रांग है आप दोनों का रिलेशनशिप और ये इंसान खुद कुछ ना कुछ थोड़ा समय लेने के बाद, थोड़ा संघर्ष करने के बाद ये इंसान जो है डेफिनेटली इस रिलेशनशिप को ही जो है जितवाने के लिए, है ना, आपको ही वापस पाने के लिए this person will definitely come back in your life. समझ गए? तो गाइज ये थी आपकी रीडिंग। आई होप आपको समझ में आई है, आई होप आपको पसंद आई है गाइज। पसंद आई है तो वीडियो पर लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगी आपसे फिर से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय गाइज।